So hey guys, this is Mohit और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे पांच psychology facts के बारे में जो हमारी लाइफ की कई सारी चीजें एक्सप्लेन करते हैं। Number one, negativity bias. हमारे ब्रेन की एक टेंडेंसी होती है जिस वजह से हम negative events, bad news, insults को ज़्यादा रजिस्टर करते हैं अपने माइंड में as compare to positive events, और हम उन नेगेटिव इवेंट्स को बार बार रिविजिट करते रहते हैं। बैड इवेंट्स का हम पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट होता है as compare to the positive impact of positive events. तो यार एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो बचपन में किसी ने आपको कोई कॉम्प्लीमेंट दिया हो, ठीक है, तो वो कॉम्प्लीमेंट सुन के आपको अच्छा लगा होगा, बट वो कॉम्प्लीमेंट आपको बहुत ज़्यादा दिन तक याद नहीं रहा होगा। बट एज कंपेयर टू अगर बचपन में किसी ने आपकी इंसल्ट करी थी या किसी ने आपको कुछ बुरा बोला था, तो वो चीज़ आपको आज तक याद होगी। कई सारी इंसल्ट्स या फिर नेगेटिव इवेंट्स मुझे आज तक याद हैं जो मेरे साथ हुए थे। तो यार हमारे माइंड की ये टेंडेंसी होती है कि वो जो नेगेटिव इवेंट है उनको ज़्यादा रजिस्टर करता है as compare to the positive event. Research में पता चला है यार कि एक नेगेटिव इवेंट को बैलेंस करने के लिए कम से कम पांच पॉजिटिव इवेंट्स आपके साथ होने चाहिए। तो इस चीज़ से हम क्या सीख सकते हैं? इस चीज़ से हम यार सीख सकते हैं कि पहला कि हमारा माइंड नेगेटिव चीज़ों को ज़्यादा रजिस्टर करता है। तो इससे हम ये सीख सकते हैं कि यार किसी को नेगेटिव नहीं बोलना है, किसी की इंसल्ट नहीं करनी है, ठीक है, फालतू में, क्योंकि वो जो आपने चीज़ बोली है, वो जो नेगेटिव चीज़ आपने उसको बोल दी है, उसका इम्पैक्ट सामने वाले पे लॉन्ग लास्टिंग हो सकता है। कई बार हम बिना सोचे समझे कुछ भी नेगेटिव बोल जाते हैं, कुछ भी इंसल्ट कर जाते हैं सामने वाले की, और उस नेगेटिव चीज़ का सामने वाले पे इम्पैक्ट ज़्यादा दिनों तक हो सकता है और इस वजह से आपके बारे में जो परसेप्शन है वो बिगड़ सकता है। तो हमें यार अपने वर्ड्स वाइजली चूज करने हैं और किसी की इंसल्ट नहीं करनी है फालतू में। Number two, we care more about a single person than about massive tragedies. तो यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया में एक रिसर्च हुई जिसमें लोगों को तीन ग्रुप्स में बांटा गया, ग्रुप वन, ग्रुप टू और ग्रुप थ्री। ग्रुप वन के लोगों को दिखाया गया कि यार एक छोटी लड़की है, अकेली लड़की है जो कि भूख से मर रही है। ग्रुप टू के लोगों को दिखाया गया कि यार बहुत सारे लोग हैं, millions of people are dying because of starvation, because of lack of food, ठीक है। तो उनको डेटा दिखाया गया, उनको स्टैटिस्टिक्स दिखाए गए और दिखाया गया कि यार बहुत सारे लोग हैं जो कि भूख से मर रहे हैं। ग्रुप थ्री के लोगों को ये दोनों चीज़ें दिखाई गई और फिर उन्हें डोनेट करने के लिए बोला गया कि जो लोग भुखमरी से मर रहे हैं उनके लिए आप डोनेट करें। तो ग्रुप वन के लोगों से जो डोनेशन आया था वो लगभग दुगना था as compare to the donation from group two people. तो यार इससे ये पता चलता है कि we care more about a single person than massive tragedies. हमें यार ये लगता है कि अगर हमको डेटा दिखाया जाए, स्टेटिस्टिक्स दिखाया जाए कि लाखों लोग इससे मर गए, तो हमें यार मोर लाइकली डोनेट नहीं करेंगे। हमें ये लगेगा कि मेरी ये छोटी सी डोनेशन क्या ही कर लेगी। बट हमें अगर एक पर्सन दिखाया जाए, एक इंडिविजुअल लड़की या लड़का दिखाया जाए कि वो भूख से मर रहा है, तो हम यार डोनेशन करते हैं, हम उसको केयर करते हैं।
और हमें यह लगता है कि हमारी डोनेशन इस एक लोग को तो बचा सकती है, बट अगर हमें स्टेटिस्टिक्स दिखाया जाए, बहुत बड़ा डेटा दिखाया जाए कि लाखों लोग मर रहे हैं, तो हमें लगता है यार कि हमारी एक डोनेशन क्या ही कर लेगी। तो यार हम पे एक बड़ा इम्पैक्ट होता है जब हम किसी एक बच्चे या एक बच्ची को भूख से मरते हुए देखते हैं as compare to large number of people. और अगर मैं ये psychology को मूवीज़ से कंपेयर करूं तो यार ये कई सारी मूवीज़ में ऑब्जर्व किया है मैंने कि हम लोग यार रिलेट करते हैं एक कैरेक्टर से। जैसे ह्यूज जैकमैन की जो मूवी आई थी लोगन या फिर बजरंगी भाईजान, तो उसमें क्या होता है, एक बच्ची होती है जो कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रही होती है और हम उस बच्ची से रिलेट करते हैं और जो हमारी मूवी का मेन कैरेक्टर होता है वो उस बच्ची की हेल्प करता है। और कुछ मूवी में हज़ारों लाखों लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं, मर रहे होते हैं, बट स्टिल हम उस मूवी से इमोशनली कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि हमारी यह टेंडेंसी होती है एक लोग से हम ज़्यादा जुड़ पाते हैं as compare to large number of people. Number three, fear can feel good if we are not in danger. तो यार हर किसी को तो स्कैरी मूवीज़ पसंद नहीं होती है, राइट? बट कुछ लोग हैं जिनको स्कैरी मूवीज़ बहुत पसंद होती हैं, उनको हॉरर मूवीज़ देखना बहुत पसंद है। और कई लोग अम्यूज़मेंट पार्क्स में जाते हैं या फिर मॉल्स में जाते हैं जहाँ पे हॉरर हाउसेस बने होते हैं, हॉन्टेड हाउस बने होते हैं, जहाँ पे हम जाते हैं और अंदर घुसते हैं, जहाँ पे जंप स्केयर्स होते हैं। तो कई लोगों को ये जो हॉरर सिचुएशन में पढ़ना बहुत पसंद होता है और इसका रीजन आता है हार्मोन्स पर। जब हम इस टाइप की सिचुएशन में होते हैं, स्कैरी सिचुएशन में होते हैं, तो, तो हमारी बॉडी के अंदर एड्रेनलिन और डोपामाइन जैसे हार्मोन्स निकलते हैं, जिस वजह से हमें एक नेचुरल हाई स्टेट मिलती है, ठीक है। और वो जो हाई स्टेट, वो जो इमोशनल हाई स्टेट है, वो हाई स्टेट पे जाना बहुत लोगों को अच्छा लगता है, उससे उन्हें एक इमोशनली हाई स्टेट फील होती है, ठीक है। बट हमारे माइंड को यार पता होता है कि we are not really in danger, और इस वजह से वो जो फियर है वो हमें अच्छा फील कराता है, क्योंकि हम एक इमोशनल हाई स्टेट में होते हैं। Number four, food taste better when someone else makes it. तो यार हम सब लोगों को स्ट्रीट फूड बहुत ज़्यादा पसंद होता है, हम स्ट्रीट फूड खाने जाते हैं और वहाँ जाके जब हमें एकदम रेडी टू सर्व खाना मिलता है, ready to serve fast food या जो भी फूड हो गया वो हमें मिलता है, तो वो हमें बहुत पसंद आता है। But at the same time अगर हम उसी फूड को, एग्जाम्पल सैंडविच हो गया, बर्गर हो गया, उसको अगर हम घर पे बनाने की कोशिश करते हैं एकदम सेम इंग्रेडिएंट्स के साथ, तो वो हमें फास्ट फूड उतना टेस्टी नहीं लगता है एज़ कंपेयर टू जब हमने स्ट्रीट पे खाया था। तो यार इसके पीछे का रीज़न है कि जब हम खाना खुद से बनाते हैं, जब हम कोई वो फास्ट फूड खुद से बनाते हैं, तो हम उसके अराउंड बहुत देर तक रहते हैं, उसकी स्मेल हमारे अंदर कंटिन्यूसली जाती रहती है, तो बहुत ज़्यादा देर उसके साथ रहने की वजह से हमारी एक्साइटमेंट कम हो जाती है। और जब हम अल्टीमेटली वो प्रिपेयर हो जाता है और उसको खाने जाते हैं तो वो उतना टेस्टी नहीं लगता, जबकि जब हम बाहर खाने जाते हैं तो वो हमें एकदम से बना हुआ मिलता है अचानक से, और हम उसके कांटेक्ट में अचानक से आते हैं और वो रेडी टू सर्व होता है, और जब उसको खाते हैं तो वो हमें बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है क्योंकि उसके कांटेक्ट में हम बहुत ज़्यादा देर तक नहीं थे। Number five, reciprocity norm.
तो द रूल ऑफ रेसिप्रोसिटी कहता है यार कि जब कोई हम पे कोई फेवर करता है तो हम ऑब्लिगेटेड फील करते हैं उसको कुछ रिटर्न करने के लिए। तो यार आपने बहुत नोटिस किया होगा कि जब कोई हमारी कुछ हेल्प करता है तो हमें बहुत अच्छा लगता है और हम यार चाहते हैं मन से कि हम भी उसकी हेल्प करें, हम भी उसको कुछ ना कुछ रिटर्न करें। और ये टेंडेंसी ह्यूमन बीइंग्स में डेवलप हुई है, जिस वजह से हमारी सोसाइटी और हमारी सिविलाइजेशन बहुत स्मूथली रन करती है। इसलिए यार सिखाया जाता है कि अगर आप किसी भी जगह हो, आइदर आप कॉर्पोरेट में हो या किसी बिजनेस मीट में हो या फिर बेसिकली आप कोई डील कर रहे हो, बिजनेस डील कर रहे हो, तो सबसे पहले यार गिव की बात किया करो कि आप क्या देने वाले हो, उसके बाद एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम क्या लेने वाले हैं। पहले गिव एंड देन टेक। पहले हमें देखना है कि हम क्या सर्विस दे सकते हैं, हम क्या प्रोडक्ट किसी के लिए बना सकते हैं, हम किसी की सामने वाले की कैसे हेल्प कर सकते हैं। और जब हम ये करेंगे तो सामने वाला अपने आप ऑब्लिगेट फील करेगा, उसको अपने आप लगेगा कि अब मुझे कुछ रिटर्न करना चाहिए। और ये जो टेंडेंसी होती है ह्यूमन बींग्स की, ये कई बार बहुत सारी कंपनीज के द्वारा यूज़ करी जाती है, जैसे जोमेटो हो गया, पेटीएम हो गई या फिर बहुत सारी कंपनीज। ये क्या करते हैं, ये हमें कैशबैक देते हैं, फ्रीबीज देते हैं, डिस्काउंट्स देते हैं, और जिस वजह से ह्यूमन बींग्स को ऐसा लगता है कि अब हमें इन पर मोर कैश बर्न करना चाहिए। तो उन कंपनीज की टेंडेंसी ही यही है कि हम पहले कैशबैक देंगे, पहले फ्रीबीज देंगे, पहले डिस्काउंट्स देंगे, और उस वजह से ह्यूमन बींग्स जो हैं, जो यूज़र्स हैं, वो उस सर्विस को यूज़ करने के बाद ऑब्लिगेटेड फील करेंगे और फिर वो उस कंपनी पे ज़्यादा कैश बर्न करेंगे, उनकी सर्विस ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो ये बेसिकली आदत डालने के लिए भी यूज़ करी जाती है। अमेजॉन, जोमेटो, ये सारी कंपनीज यूज़ करती हैं। पहले तो हमें फ्री बीज देंगी, बहुत सारी डिस्काउंट्स देंगे, और बाद में फिर वो जब लोगों की आदत पड़ जाएगी, लोग उन पे कैश बर्न करना स्टार्ट कर देंगे, तो फिर वो धीरे धीरे वो डिस्काउंट्स कम कर देंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी है तो इस पे लाइक और कमेंट और इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। और यार कमेंट ज़रूर करें, कोई भी चीज़ आपको डिस्कस करनी है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। आपको कोई एक्स्ट्रा पॉइंट लगता है जो इन फैक्ट्स से रिलेटेड हो सकता है या फिर आपको कोई एग्जाम्पल लगता है तो आप यार कमेंट में लिख सकते हैं, आराम से वहाँ पे हम लोग डिस्कशन कर सकते हैं। और जब पिछली वीडियो डाली थी तो कुछ ढाई सौ सब्सक्राइबर्स थे और अब तीन सौ पाँच सब्सक्राइबर हो गए, तो अच्छी बात है। तो सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको ऐसा कंटेंट देखना पसंद है। तब तक चलते हैं, see ya, have a good day, bye.